नमस्कार, welcome back to our channel angelspassion. आज हम बनाएंगे parwal aalu ke curry, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी डिलीशियस होता है और बनाना भी उतना ही आसान है और सिंपल तरीके से हम बनाएंगे, वो भी बिल्कुल फंक्शन वाले जैसे, जैसे शादी फंक्शन में बनता है बिल्कुल वैसे ही बनाएंगे। तो फिर आइए देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने 500 ग्राम के parwal को ऐसे वॉश करके ऐसे कट कर लिया है और यहाँ पर मैंने गैस पे ऑयल भी चढ़ा दिया है। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, हम parwal को फ्राई कर लेते हैं। आप चाहे तो parwal को डीप फ्राई कर सकते हैं या फिर शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। जब हमारा parwal अच्छे से फ्राई हो जाएगी हम उसे निकाल देंगे। देखिए हमारा parwal अभी फ्राई हो चुकी है। अब हम इसे निकाल देते हैं और बाकी का भी जितना बचा है उसे भी फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पर मैंने एक्स्ट्रा ऑयल निकाल दिया है और सेम ऑयल में हम अभी करी बनाएंगे। मैंने यहाँ पर एक तेज़पत्ता को तोड़ के डाल दिया, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, 3 से 4 स्टार अनाज का टुकड़ा और 1 इंच के दालचीनी और आधा स्पून की जीरा डाल दिया है। ये सब ड्राई मसाला फ्राई होने के बाद मैंने यहाँ पर डालूंगी 2 मीडियम साइज़ के ऑनियन, जिसे हम ऐसे लंबे लंबे पीसेस में ही कट किए हैं। ऑनियन को हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। अब हमारा ऑनियन भी अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम इसमें डाल देते हैं 3 से 4 स्पून जिंजर गार्लिक और ऑनियन का पेस्ट। मैंने पहले से ये पेस्ट बना के रखा था, जिंजर गार्लिक और ऑनियन का पेस्ट। अब हम मसाला को अच्छे से भून लेते हैं। अभी हमारा मसाला भी अच्छे से भून गया है। हम इसमें डाल देते हैं 2 मीडियम साइज़ के टमाटो और टमाटो को सॉफ्ट होने तक हम भुनेंगे। अब मैं इसमें डाल देती हूँ थोड़ा काजू और कोकोनट का पेस्ट। इससे हमारी करी की टेस्ट बहुत ही अच्छी आएगी, बिल्कुल फंक्शन जैसे। कोकोनट और काजू के रस मिल जाने तक हम इसे भूनेंगे। और मैं इसमें डाल देती हूँ 2 स्पून रेड चिली पाउडर, आधा स्पून हल्दी पाउडर, आधा स्पून धनिया पाउडर। मसाला को हमें अच्छे से भूनना है करीब 15 से 20 मिनट तक, जब तक हमारा मसाला से रस स्मेल नहीं जाता है। देखिए हमारा मस-, मसाला भी अच्छे से भून गया है और ऑयल भी सेपरेट हो गया है। अब हम इसमें डाल देते हैं फ्राई किए हुए parwal। और यहाँ पर मैंने लिया है 6 से 7 मीडियम साइज़ के पटाटो।
पाँच मीडियम साइज़ के पटाटो को मैंने ऐसे पीसेस में कट किया है और दो मीडियम साइज़ के पटाटो को मैंने मैश कर दिया है ताकि हमने जो मैश किए पटाटो है, हमारा ग्रेवी थोड़ा थिक हो जाएगी और जो पीसेस में कट किए हैं तो ऐसे ही रहेगी करी में हमारा पटाटो। और स्वाद के अनुसार डाल देंगे नमक और थोड़ा सा डालेंगे कसूरी मेथी। आप चाहे तो आलू डाल सकते हैं या फिर बिना आलू के भी बना सकते हैं। अगर आपको आलू पसंद नहीं है तो आप आलू को स्किप कर सकते हैं। अब मैं इसमें डाल देती हूँ वन कप पानी और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अगर आप इसमें आलू डालते हैं तो फिर इसका टेस्ट और भी बहुत अच्छा आएगा। देखिए कितना ये डिलीशियस लग रहा है। अब हम इसे ढक देते हैं। ढक के पाँच से सात मिनट के लिए उबालने देंगे ताकि हमारा parwal और aalu में अच्छे से मसाला और नमक चला जाए, ताकि ये बहुत ही टेस्टी लगे। लग रही है ना बिल्कुल फंक्शन वाले जैसे। अब मैं इसमें डालूँगी एक स्पून चिकन मसाला। आप चाहे तो कोई भी मसाला डाल सकते हैं, मीट मसाला या फिर कोई भी करी मसाला, सब्जी मसाला डाल सकते हैं। मुझे चिकन मसाला बहुत पसंद आता है, इसीलिए मैंने चिकन मसाला डाल दिया है। अब हम फिर से उसको ढक के दो मिनट के लिए छोड़ देंगे उबल आने के लिए। देखिए हमारा फाइनली curry बन के तैयार हो गया है। कितने जल्दी और कितने आसानी से बहुत ही टेस्टी curry बन गया है। अभी हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और इसे सर्विंग प्लेट में निकाल देते हैं। आप चाहे तो इसे राइस हो, पराठा, पूरी या फिर रोटी किसी के साथ भी खा सकते हैं। और कैसा लगा आज का हमारा ये वीडियो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ एक लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मैं फिर मिलूँगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए tata, bye bye, thank you.